Hello guys, welcome to our YouTube channel study with aim. आज मैं आप सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आई हूँ। तो देखिए, आज के इस वीडियो में हम most important one liner questions discuss करेंगे, जो कि आपके आगामी एग्ज़ाम, चाहे आपका सेंट्रल लेवल का एग्ज़ाम हो या फिर स्टेट लेवल का, सभी आगामी एग्ज़ाम्स के लिए ये one liner questions most important है। तो आप सभी लोग हमारी इस वीडियो को स्टार्टिंग से लेकर एंड तक ज़रूर देखें। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वो सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ बगल में जो बेल आइकन दिख रहा है इसे भी प्रेस कर लें, ताकि हम कोई भी वीडियो डालते हैं तो उसका नोटिफिकेशन आपके पास जल्द से जल्द पहुँच जाए। आप सभी लोग हमारे टेलीग्राम चैनल को भी ज्वाइन कर सकते हैं, अराउंड 6.3 के यहाँ पे ग्रुप मेंबर्स हो चुके हैं। सुबह 10 बजे और शाम 8 बजे यहाँ पे क्विज का आयोजन भी कराया जाता है। इसके अलावा अदर इंपॉर्टेंट अपडेट्स, पीडीएफ्स यहीं पे शेयर की जाती हैं। लिंक आपको उसका डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। बढ़ते हैं आज की वीडियो की ओर। इस सीरीज़ का पहला क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम के सूत्रधार कौन थे? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम के सूत्रधार थे doctor Verghese Kurien. Next question है, रबी की फसलों की बुआई कब की जाती है? रबी की जो फसलें होती है इसकी बुआई की जाती है अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर माह में। अगला है, भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत किसके द्वारा की गई? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भारतीय इतिहास में बाजार मूल्य नियंत्रण पद्धति की शुरुआत की गई अलाउद्दीन खिलजी के द्वारा। अगला देखिएगा, फुटबॉल का ब्लैक पर्ल यानी काला हीरा किसे कहा जाता है? देखिए, फुटबॉल का ब्लैक पर्ल यानी काला हीरा कहा जाता है पेले को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस खेल में फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है? फ्री थ्रो शब्द का प्रयोग किया जाता है बास्केटबॉल में। अगला देखिए, किस भारतीय राज्य को पोलो खेल का उद्गम माना जाता है? देखिए, पोलो खेल का उद्गम माना जाता है मणिपुर राज्य को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गैमीबट शब्द किस खेल से जुड़ा है? गैमीबट शब्द जुड़ा है शतरंज से। अगला है, क्रिकेट पिच पर पोपिंग, क्रीज और स्टंप के बीच की दूरी कितनी होती है? तो देखिए, इसका राइट आंसर हो जाएगा चार फुट। अगला क्वेश्चन है, सिली पॉइंट किस खेल से संबंधित है? सिली पॉइंट ये संबंधित है क्रिकेट से। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, किस देश की टीम ने फुटबॉल का विश्व कप पाँच बार जीता है? तो देखिए, ये देश है ब्राजील, जिसने फुटबॉल का विश्व कप पाँच बार जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो का मुख्यालय कहाँ है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए, भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी इसरो का जो मुख्यालय है ये है बेंगलुरु में। अगला है, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर कौन सा था? भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा रिएक्टर था अप्सरा। अगला है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ पर स्थित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र ये स्थित है त्रिवेंद्रम में। अगला देखिएगा, वन अनुसंधान संस्थान कहाँ स्थित है? वन अनुसंधान संस्थान ये स्थित है देहरादून में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, अंटार्कटिका में प्रथम भारतीय प्रयोगशाला को क्या नाम दिया गया? अंटार्कटिका में प्रथम भारतीय स्थायी प्रयोगशाला को नाम दिया गया दक्षिण गंगोत्री। अगला देखिएगा, इलिशा परीक्षण किस रोग की पहचान के लिए किया जाता है? इलिशा परीक्षण जो है ये एड्स रोग की पहचान के लिए किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हवाई जहाज में ब्लैक बॉक्स का कैसा रंग होता है? देखिए, हवाई जहाज में जो ब्लैक बॉक्स होते हैं इसका रंग होता है नारंगी रंग का। अगला देखिएगा, खुरपका व मुंहपका रोग किसमें पाया जाता है? खुरपका व मुंहपका ये रोग पाए जाते हैं गाय और भैंस में। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूचना की उस छोटी से छोटी इकाई को क्या कहते हैं जिसे कंप्यूटर समझ और प्रोसेस कर सकता है? तो उसको कहा जाता है क्या? बिट। नेक्स्ट देखिएगा, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत की नगरीय जनसंख्या कुल जनसंख्या की कितने प्रतिशत है? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, तो देखिए इसका राइट आंसर है 27.78%। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुष स्त्री अनुपात यानी लिंगानुपात कितना है? तो 2011 की जनगणना के अनुसार पुरुष स्त्री अनुपात यानी लिंगानुपात है 940। अगला देखिएगा, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार किस राज्य की महिलाओं का प्रति हजार पुरुष पर अनुपात यानी लिंगानुपात सबसे कम है? तो ये राज्य है हरियाणा राज्य। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2011 की जनगणना के अनुसार भारत के किस राज्य में जनसंख्या घनत्व अधिकतम है? तो देखिए ये राज्य है आपका बिहार राज्य। अगला देखिएगा, तेल और प्राकृतिक गैस आयोग का मुख्यालय कहाँ पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, देश और प्राकृतिक गैस आयोग का मुख्यालय है देहरादून में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत का अनुसंधान केंद्र हिमाद्री कहाँ स्थित है? भारत का अनुसंधान केंद्र हिमाद्री ये स्थित है अंटार्कटिक क्षेत्र में। अगला है, राष्ट्रीय संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? राष्ट्रीय संग्रहालय है कोलकाता में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, संविधान सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? किसे चुना गया? स्थायी सभा का अस्थायी अध्यक्ष किसे चुना गया? ये चुना गया सच्चिदानंद सिन्हा को। अगला है, भारतीय संविधान में नागरिकों को कितने मूल अधिकार प्राप्त हैं? भारतीय संविधान में मूल अधिकार प्राप्त हैं नागरिकों को? छह। अगला देखिएगा, बयालीसवें संशोधन द्वारा प्रस्ताव में कौन सा शब्द, कौन से शब्द जोड़े गए? देखिए बयालीसवें बयालीसवां जब संविधान संशोधन किया गया उनमें समाजवादी, धर्मनिरपेक्षता और अखंडता ये शब्द को जोड़ा जोड़ा गया, इन शब्दों को जोड़ा गया था। अगला देखिएगा, भारत में सबसे अधिक वर्षा किस मानसून में होती है? तो देखिए भारत में सबसे अधिक वर्षा दक्षिणी पश्चिमी मानसून में होती है। अगला देखिए, भारत में औसत वर्षा कितनी होती है? तो 118 सेंटीमीटर भारत में औसत वर्षा होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दक्षिणी पश्चिमी मानसून किस राज्य में सबसे पहले प्रवेश करता है? दक्षिणी पश्चिमी मानसून जो है ये केरल राज्य में सबसे पहले प्रवेश करता है। अगला देखिए, दूरदर्शन से रंगीन प्रसारण कब आरंभ हुआ? दूरदर्शन से रंगीन प्रसारण आरंभ हुआ उन्नीस सौ बयासी ईस्वी में। अगला देखिएगा, विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में किस पशु को लिया गया है? तो देखिए विश्व वन्य जीव कोष द्वारा प्रतीक के रूप में लिया गया है पांडा नामक पशु को। अगला क्वेश्चन है, विश्व के सबसे बड़े कंप्यूटर नेटवर्क का नाम क्या है? विश्व के सबसे बड़े कंप्यूटर नेटवर्क का नाम है इंटरनेट। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिएगा, ईमेल के जन्मदाता कौन है? ईमेल के जन्मदाता है रे टॉमलिंसन। गाइज वीडियो पसंद आ रही है तो वीडियो को लाइक कर लेना है आपको, और जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिएगा। देखिए ये क्लास आपको डेली सुबह 10 बजे प्रोवाइड कराई जा रही है, जो कि आपके आगामी एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। चाहे आप कोई भी सेंट्रल लेवल का एग्ज़ाम दे रहे हो या फिर स्टेट लेवल का, तो सभी आगामी एग्जाम्स के लिए ये जो वन लाइनर क्वेश्चन हैं ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा देखिए आई सी ए आर का भारतीय कृषि अनुसंधान संस्थान में जो टेक्नीशियन वन की वैकेंसी निकली थी उसके लिए भी ये वीडियो हेल्पफुल रहने वाली है। तो सभी लोग आप वीडियो को एंड तक देखिएगा। अगला है वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक कौन है? वर्ल्ड वाइड वेब के आविष्कारक हैं Tim Berners Lee. Next question है, एच टी टी पी का पूर्ण रूप क्या है? एच टी टी पी का पूर्ण रूप होता है हाइपर टेक्स्ट ट्रांसफर प्रोटोकॉल। अगला है दीपिका कुमारी का संबंध किस खेल से है? दीपिका कुमारी इनका संबंध है तीरंदाजी खेल से। अगला देखिएगा, भारत में करेंसी नोट पर उसका मूल्य कितनी भाषाओं में लिखा होता है? भारत में करेंसी नोट पर उसका मूल्य सत्रह भाषाओं में लिखा होता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए फ्रांस की क्रांति कब हुई थी? देखिए फ्रांस की क्रांति हुई थी सत्रह सौ नवासी ईस्वी में। अगला देखिएगा, दुनिया के मजदूरों एक हो का नारा किसने दिया था? दुनिया के मजदूरों एक हो, ये नारा दिया था कार्ल मार्क्स ने। अगला देखिए, समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व का नारा किस क्रांति की देन है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, समानता, स्वतंत्रता और बंधुत्व, ये नारा फ्रांसीस, फ्रांस की राज्य क्रांति की देन है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, एशिया का नोबेल पुरस्कार किसे कहा जाता है? एशिया का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है मैग्सेसे पुरस्कार को। अगला है, सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस कौन सी है? सर्वाधिक ओजोन क्षयकारी गैस है क्लोरोफ्लोरोकार्बन यानी सीएफसी। अगला देखिएगा, सीपीयू का पूरा नाम क्या है? सीपीयू का पूरा नाम है सेंट्रल प्रोसेसिंग यूनिट। अगला है, सौर मंडल में ग्रहों की संख्या कितनी है? सौर मंडल में ग्रहों की संख्या है आठ। अगला है, जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है तब कौन सा ग्रहण लगता है? जब चंद्रमा सूर्य और पृथ्वी के बीच आता है तब लगता है सूर्य ग्रहण। अगला देखिएगा, जल का शुद्धतम रूप कौन सा होता है? जल का शुद्धतम रूप होता है वर्षा का जल। अगला देखिएगा, भारत में किस प्रकार की विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन होता है? भारत में ताप विद्युत का सर्वाधिक उत्पादन किया जाता है। अगला देखिएगा, रेडियो तरंगे वायुमंडल की किस सतह से परिवर्तित होती है? रेडियो तरंगे वायुमंडल के आयन मंडल से परिवर्तित होती है। अगला है, हवाई जहाज वायुमंडल की किस परत में उड़ते हैं? वायुमंडल के समताप मंडल में जो है ये हवाई जहाज उड़ते हैं। अगला देखिएगा, क्षोभ मंडल की धरातल से अधिकतम ऊंचाई कितनी होती है? क्षोभ मंडल की धरातल से अधिकतम ऊंचाई होती है 18 किलोमीटर। नेक्स्ट है, भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून किन महीनों में सक्रिय रहता है? भारत में दक्षिण पश्चिम मानसून जो है ये जून से लेकर सितंबर तक सक्रिय रहता है। अगला देखिए, प्रार्थना समाज की स्थापना किसने की? देखिए, प्रार्थना समाज की स्थापना की आत्माराम पांडुरंग ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला है, कोलकाता में मिशनरी ऑफ चैरिटी संगठन की स्थापना किसने की थी? मोस्ट इंपॉर्टेंट है, कोलकाता में मिशनरी, मिशनरी ऑफ चैरिटी संगठन की स्थापना मदर टेरेसा ने की। अगला देखिएगा, लेडी विथ द लैंप के नाम से कौन प्रसिद्ध है? लेडी विथ द लैंप के नाम से प्रसिद्ध है फ्लोरेंस नाइटिंगेल। अगला देखिएगा, कौन सी गैस जलने में सहायक है? तो ये गैस है ऑक्सीजन गैस, जो कि जलने में सहायक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, वायुमंडल का कितना भाग 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है? तो देखिए, वायुमंडल का 97% जो भाग होता है ये 29 किलोमीटर की ऊंचाई तक पाया जाता है। अगला देखिए, अठारह सौ सत्तावन की क्रांति का तात्कालिक कारण क्या था? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो देखिए, अठारह सौ सत्तावन की जो तात्कालिक, अ, कारण था ये था चर्बीयुक्त कारतूस से सेना में प्रयोग।
चर्बी युक्त कारतूस का सेना में प्रयोग करना। अगला देखिएगा 1906 में ढाका में मुस्लिम लीग की स्थापना किसने की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। देखिए 1906 ईस्वी में मुस्लिम लीग की स्थापना हुई कहाँ पर? ढाका में। तो इसकी स्थापना की आगा खां एवं सलीमुल्ला खां ने। अगला क्वेश्चन है, भारत में डाक टिकट पहली बार कब चली? भारत में डाक टिकट पहली बार चली अठारह सौ चौवन ईस्वी में। अगला देखिएगा, बंगाल, बिहार और उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त कब और किसने लागू किया था? बंगाल, बिहार और उड़ीसा में स्थायी बंदोबस्त लागू किया गया था उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में। किसने लागू किया था? देखिए लॉर्ड कॉर्नवालिस ने। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, पानीपत की पहली लड़ाई 1526 में किसके बीच लड़ी गई थी? पानीपत की पहली लड़ाई लड़ी गई थी 1526 ईस्वी के बीच, 26 ईस्वी में। और ये किसके बीच लड़ी गई थी? बाबर और इब्राहिम लोदी के बीच। अगला देखिएगा, किस मुगल बादशाह की मृत्यु दिल्ली में पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हुई थी? तो देखिए ये मुगल बादशाह थे हुमायूं, जिसकी मृत्यु दिल्ली में पुस्तकालय की सीढ़ियों से गिरकर हो गई थी। अगला देखिएगा, अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा किस उपलक्ष्य में बनवाया था? अकबर ने फतेहपुर सीकरी में बुलंद दरवाजा गुजरात विजयी के उपलक्ष्य में बनवाया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भू राजस्व भू राजस्व की दहशाला पद्धति किसने लागू की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, भू राजस्व की दहशाला पद्धति ये लागू की थी किसने? अकबर ने। गाइज वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ आपको लाइक कर लेना है। जिन लोगों ने अभी भी हमारे YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए अपने दोस्तों के साथ, अपने व्हाट्सएप ग्रुप्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, औरंगाबाद में ताजमहल की प्रतिकृति किसने बनवाई थी? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, औरंगाबाद में ताजमहल की प्रतिकृति बनवाई थी औरंगजेब ने। अगला देखिएगा, लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना किसने की? लंदन में इंडिया हाउस की स्थापना की श्याम जी कृष्ण वर्मा ने। अगला है, कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? कांग्रेस की स्थापना के समय भारत का वायसराय कौन था? लॉर्ड डफरिन। अगला देखिएगा, विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप कौन सा है? विश्व का सबसे बड़ा प्रायद्वीप है अरब प्रायद्वीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पश्चिमी घाट को अन्य किस नाम से जाना जाता है? पश्चिमी घाट को सह्याद्री पर्वत श्रृंखला के नाम से जाना जाता है। अगला देखिए, तंबाकू के धुएं में कौन सा हानिकारक तत्व पाया जाता है? तंबाकू के धुएं में पाया जाने वाला हानिकारक तत्व का नाम है निकोटिन। अगला देखिएगा, राष्ट्रपति का अध्यादेश कितने समय के लिए लागू रहता है? राष्ट्रपति का अध्यादेश जो है ये छह मास के लिए लागू रहता है। अगला देखिए, मौसमी गुब्बारों में किस गैस का प्रयोग होता है? मौसमी गुब्बारे जो होते हैं उसमें हीलियम गैस का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिएगा, मानव शरीर में रुधिर बैंक।
रुधिर बैंक है। तो देखिए मानव शरीर में रुधिर बैंक यानी ब्लड बैंक का जो कार्य करता है ये कौन करता है? स्प्लेन यानी प्लीहा, जिसको तिल्ली भी कहा जाता है। अगला देखिएगा, गाय के दूध का पीला रंग किसकी उपस्थिति के कारण होता है? गाय के दूध का पीला रंग जो होता है ये कैरोटीन की उपस्थिति के कारण होता है। अगला देखिए, विश्व एड्स दिवस कब मनाया जाता है? इंपॉर्टेंट है, एक दिसंबर को विश्व एड्स दिवस मनाया जाता है। अगला देखिएगा, भारत में राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? मोस्ट इंपॉर्टेंट, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन तैयार किया था मैडम जी भिकाजी कामा ने, मैडम भिकाजी कामा ने। अगला देखिए, 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा का गठन किसने किया था? ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सन 1815 ईस्वी में आत्मीय सभा की स्थापना होती है। और देखिए आत्मीय सभा का जो गठन है ये किसने की? राजा राम मोहन राय ने इसका गठन किया। अगला देखिएगा, चाबी भरी घड़ी में कौन सी ऊर्जा होती है? चाबी भरी घड़ी में होती है स्थितिज ऊर्जा। अगला है, प्रतिरोध का मात्रक कौन सा होता है? तो प्रतिरोध का मात्रक होता है ओम। अगला देखिएगा, फ्यूज की तार किस पदार्थ की बनी होती है? फ्यूज की तार जो है ये टिन और सीसे की मिश्र धातु से बनी होती है। अगला है, इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की? इलेक्ट्रॉन की खोज की थी जे जे थॉम्सन ने। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गुरुत्वाकर्षण के नियम किसने बनाए? गुरुत्वाकर्षण के नियम बनाए थे किसने? न्यूटन ने। अगला देखिएगा, परमाणु बम का आविष्कार किसने किया? परमाणु बम का आविष्कार किया था ऑटो हान ने। अगला है, इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली किस धातु की बनी होती है, बनाई जाती है? इलेक्ट्रिक हीटर की कुंडली जो होती है ये नाइक्रोम की बनाई जाती है। अगला है, हेमेटाइट और मैग्नेटाइट किसके अयस्क हैं? तो हेमेटाइट और मैग्नेटाइट ये दोनों अयस्क हैं लोहे के। अगला देखिए, कार की बैटरी में किस अम्ल का प्रयोग होता है? कार की बैटरी में सल्फ्यूरिक एसिड का प्रयोग किया जाता है। अगला देखिएगा, मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति किस वर्ष लागू हुई? मात्रकों की अंतर्राष्ट्रीय पद्धति लागू हुई सन 1971 ईस्वी में। अगला देखिए, servant of society, servants of India society की स्थापना किसने की? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सर्वेंट्स ऑफ इंडिया सोसाइटी की स्थापना की राम गोपाल कृष्ण गोखले ने, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला देखिएगा, खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किसने किया? खिलाफत आंदोलन का नेतृत्व किया था मौलाना मोहम्मद अली ने। अगला देखिएगा, किस घटना के बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि लौटा दी थी? तो देखिए ये घटना थी जलियांवाला बाग हत्याकांड, जिसके बाद रविंद्रनाथ टैगोर ने सर की उपाधि लौटा दी थी। नेक्स्ट है, विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर कौन सा है? तो टोक्यो, टोक्यो विश्व में सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है। नेक्स्ट है, सफेद रक्त कण यानी डब्ल्यूबीसी व्हाइट ब्लड सेल्स का कार्य क्या है? व्हाइट ब्लड सेल्स जो होते हैं इनका कार्य होता है रोग प्रतिरोधक क्षमता। अगला देखिएगा, अर्थशास्त्र का जनक कौन कहलाता है? अर्थशास्त्र का जनक कहलाता है एडम स्मिथ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीजक किसकी रचना है? बीजक रचना है संत कबीरदास की। अगला देखिएगा, चांद बीबी कहाँ की शासक थी? चांद बीबी शासक थी अहमदनगर की। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इंटरनेट द्वारा संदेश भेजना क्या कहलाता है? इंटरनेट द्वारा संदेश भेजना कहलाता है क्या? ईमेल। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मैराथन दौड़ की दूरी कितनी होती है? देखिए 26 मील तीन सौ पचासी गज जो है ये मैराथन दौड़ की दूरी होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, समुद्री जल से शुद्ध जल की प्रक्रिया द्वारा किस प्रक्रिया द्वारा प्राप्त किया जा सकता है? तो समुद्री जल से शुद्ध जल प्राप्त किया जाता है आश्वन प्रक्रिया से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना किस नदी पर स्थित है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तुलबुल परियोजना ये स्थित है कहाँ पर? झेलम नदी पर। अगला देखिएगा, नेक्स्ट क्वेश्चन है, लोकसभा की बैठक आयोजित करने के लिए अपेक्षित गण गणपूर्ति यानी कोरम क्या है? तो ये है आपका one by ten. Next question है, भारत में कौन सी जलवायु पाई जाती है? देखिए भारत में पाई जाने वाली जलवायु कौन सी है? उष्णकटिबंधीय मॉनसूनी जलवायु। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस मिट्टी को रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? रेगुर मिट्टी के नाम से जाना जाता है किस मिट्टी को? काली मिट्टी को। नेक्स्ट क्वेश्चन है, काली मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? काली मिट्टी का रंग, देखिए लाल मिट्टी का रंग लाल क्यों होता है? सॉरी, लौह लौह ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण लाल मिट्टी का रंग जो होता है ये लाल हो जाता है। अगला देखिएगा, भारत के कितने प्रतिशत क्षेत्रफल पर खेती होती है? भारत के इक्यावन प्रतिशत क्षेत्रफल पर खेती होती है। अगला देखिएगा, भारत के पूर्वोत्तर के राज्यों में जंगलों को काटकर जो खेती की जाती है वह क्या कहलाती है? भारत के पूर्वोत्तर राज्यों में जंगलों को काटकर जो खेती की जाती है वह कहलाती है क्या? झूम खेती। अगला देखिएगा, भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन किस राज्य में होता है? भारत में रेशम का सबसे अधिक उत्पादन होता है कर्नाटक राज्य में। लास्ट क्वेश्चन देखिए आज के इस वीडियो का, टेस्ट मैचों में भारत की ओर, भारत की ओ, भारत की ओर पहला शतक लगाने किसने लगाया था? तो देखिए टेस्ट मैचों में भारत की ओर से पहला शतक लगाया था लाला अमरनाथ ने। ओके गाइस, आज की वीडियो में इतना ही। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर आज की ये वीडियो आपको पसंद आती है तो वीडियो को लाइक कर लीजिए, शेयर कीजिए और जिन लोगों ने अभी भी हमारी YouTube channel study with aim को सब्सक्राइब नहीं किया है वे लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मिलते हैं एक नई इंटरेस्टिंग वीडियोस के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।